हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है best in market के एक और नए वीडियो पे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल वायरल हिंदी टीवी को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आपके ही द्वारा सजेस्ट किए हुए एक स्टॉक के बारे में। एक्चुअली दो स्टॉक्स का हम लोग कंपैरिजन करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है रशिया और यूक्रेन के वॉर में जो सबसे ज़्यादा फ्लक्चुएशन हमें देखने को मिला है वो मिला है क्रूड और ब्रेंट ऑयल के प्राइसेस में। तो मैंने कुछ दिनों पहले आपके साथ एक पोल शेयर किया था जिसमें फिफ्टी परसेंट वोट ये मिला है कि रशिया और यूक्रेन के वॉर के बाद सबसे ज़्यादा तेज हमें जो तेजी देखने को मिलने वाली है वो मेटल, ऑयल और गैस के सेक्टर में देखने को मिलने वाली है। तो आज की इस वीडियो में भी हम लोग कंपेयर करेंगे दो मेटल और ऑयल गैस सेक्टर के स्टॉक्स की, जिसमें हमारा पहला स्टॉक होगा गेल का और दूसरा स्टॉक होगा सेल का। तो अगर इन दोनों स्टॉक्स में आपने पोजीशन बना ली है या बनाने के बारे में आप सोच रहे हो तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अब जैसे कि आप ध्यान से देखोगे तो आपको ब्रेंट का जो प्राइस है आज के दिन वो ऑल टाइम हाइस पर देखने को मिल रहा होगा। अभी के समय में ये 115 डॉलर पर आपको ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा होगा। लेकिन अगर मॉर्निंग की बात करें तो ये जो ब्रेंट का प्राइस है हमें लगभग लगभग 120 डॉलर जो कि ऑल टाइम हाई है इसका, वहां पर भी जाते हुए देखने को मिला था। तो ये देख करके आपको क्लियरली समझ में आ तो गया ही होगा कि जब तक ये वॉर चलती रहेगी तब तक ब्रेंट के प्राइस इसी तरह लगातार हमें बढ़ते हुए देखने को मिलते रहेंगे। तो क्या हमें सेल और गेल जैसे स्टॉक्स में एंट्री बना लेनी चाहिए जिससे हमें शॉर्ट टर्म के अंदर अच्छे खासे प्रॉफिट्स हो जाए? इन सारी चीजों को हम लोग डिस्कस करेंगे चार्ट्स पर। तो चार्ट्स पर भी हम लोग डिटेल में जो एनालिसिस करने वाले हैं वो ये वाले चार्ट पर करेंगे और इसी के साथ इस चार्ट पर भी एनालिसिस करेंगे। लेकिन अगर आप इन दोनों ही स्टॉक्स में नई एंट्री बनाने के बारे में प्लान कर रहे हो तो पहले कंपनी के फंडामेंटल्स को डिस्कस करना ज्यादा जरूरी है। अब दोस्तों दोनों ही कंपनीज के हम लोग साइड बाय साइड कंपेरिजन को स्टार्ट करने वाले हैं। जैसे कि आप देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड में आपको सेल दिखाई दे रहा होगा एंड राइट हैंड साइड में आपको गेल दिखाई दे रहा होगा। सेल के अगर करंट मार्केट प्राइस की बात करें तो एक सौ एक रुपए पे ये अभी ट्रेड कर रहा है और गेल की बात करें तो ऑलमोस्ट वन फिफ्टी नाइन रुपीज पे ये क्लोजिंग दे चुका है। अब दोस्तों दोनों ही कंपनीज के इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट पर हम लोग नजर डाल लेते हैं, जहां पर हमें ये आइडिया हो जाएगा कि दोनों स्टॉक्स में से कौन सा स्टॉक हमें अभी के समय में बाय करके चलना चाहिए। अगर सेल की बात करूँ तो सेल में आप देखोगे तो एंट्री पॉइंट आपको अच्छा दिखाई दे रहा होगा, वहीं ये स्टॉक एएसएम और जीएसएम लिस्ट में भी नहीं है और उसी के साथ इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू भी आपको काफ़ी कम देखने को मिल रही है, तो इसमें भी आप एंट्री बना सकते हो। लेकिन वहीं दोस्तों अगर गेल की बात करें तो गेल में हमें सारे के सारे पॉइंट्स ग्रीन में दिखाई दे रहे हैं, मतलब पॉजिटिव दिखाई दे रहे हैं। जहां अगर हम लोग रिटर्न वर्सेस एफडी रेट्स की बात करें, डिविडेंड रेट की बात करें, एंट्री पॉइंट की बात करें, एएसएम जीएसएम लिस्ट की बात करें और इवन इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर आपको क्लियरली पांचों के पांचों पॉइंट्स ग्रीन कलर में दिखाई दे रहे होंगे। वहीं दोस्तों अब हम एनालिस्ट की अगर रिपोर्ट को चेक करते हैं तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो जो फोरकास्टिंग है दोनों ही स्टॉक्स में वो हमें सेल में 70% एनालिस्ट ये कह रहे हैं कि इन्हें आप अभी बाय करके चल सकते हो। वहीं अगर हम लोग गेल की बात करें तो गेल में हमें 97% एनालिस्ट ये कहते हुए देखने को मिल रहे हैं कि इसे हमें अभी बाय करके चलना चाहिए। अब इन दोनों कंपनीज की प्रोफाइल की बात करूँ, बेसिक अबाउट सेक्शन की बात करूँ तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि सेल मतलब steel authority of India limited ये मेटल सेक्टर का एक स्टॉक है। वहीं गेल की बात करूँ तो gas authority of India limited ये गैस से रिलेटेड एक स्टॉक है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये दोनों ही कंपनीज गवर्नमेंट के द्वारा ऑपरेट की जाती है, तो इनके फाइनेंशियल ट्रेंड्स को भी अगर आप देखोगे तो दोनों ही कंपनीज प्रॉफिट जनरेटिंग कंपनीज है।
वहीं अगर होल्डिंग ट्रेंड की बात करें तो दोनों ही कंपनीज में होल्डिंग ट्रेंड भी हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। लेकिन गेल की बात करें तो इसमें म्यूचुअल फंड वालों ने अपनी होल्डिंग को थोड़ा सा डिक्रीज किया है। लेकिन अगर सेल की बात करें तो इसमें ऑलमोस्ट सब कुछ कॉन्स्टेंट ही हमें देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों हम लोग आ जाते हैं स्क्रीनर की वेबसाइट पर, जहां हम लोग साइड बाय साइड कंपेरिजन करेंगे कंपनी के खुद की प्रोफाइल के बारे में। जहां पर आप सेल का मार्केट कैप देखोगे तो आपको इकतालीस हज़ार करोड़ का देखने को मिल रहा होगा। वहीं गेल के मार्केट कैप की बात करूँ तो सत्तर हज़ार करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। वहीं आरओसी और आरओई की बात करूँ तो सेल में आपको ग्यारह परसेंट और साढ़े नौ परसेंट देखने को मिल रहा है। वहीं अगर मैं गेल की बात करूँ तो यहाँ पर आपको आरओसी और आरओई लगभग लगभग बारह तेरह परसेंट के आसपास घूमते हुए देखने को मिल रहे होंगे। दोनों ही स्टॉक्स की फेस वैल्यू आपको दस की देखने को मिल रही है, तो आने वाले समय में कंपनी चाहे तो बोनस और स्प्लिट दोनों ही अनाउंसमेंट कर सकती है। अब हम लोग सेल के ऊपर डेप्ट की बात करें तो चौबीस हजार करोड़ का कंपनी के ऊपर डेप्ट है। वहीं अगर हम लोग गेल के डेप्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको केवल और केवल सात हजार छह सौ करोड़ का आपको डेप्ट देखने को मिल रहा होगा। वहीं अगर सेल की नेट प्रॉफिट की बात करें तो चौबीस हजार करोड़ का जहां कंपनी के ऊपर डेप्ट है, वहां तेरह हजार करोड़ का नेट प्रॉफिट है। वहीं अगर गेल की बात करें तो गेल में आपको सात हजार करोड़ के डेप्ट के ऊपर ग्यारह हजार करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर भी आपको देखकर क्लियरली समझ में आ गया होगा कि जो गेल है उसमें जो नेट प्रॉफिट है वो ऑलमोस्ट डेप्ट को कवर कर लेता है, तो कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। अब दोनों ही स्टॉक्स में प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर होल्डिंग दोस्तों सेल में हमें 65 परसेंट की देखने को मिल रही है। वहीं गेल में प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो हमें 51.8 परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग देखने को मिल रही है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो सेल में हमें थर्टी टू रुपीज़ का अर्निंग पर शेयर देखने को मिल रहा है और गेल की बात करें तो 25.4 रुपीज़ का। अब जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि steel authority of India limited steel sector की कंपनी है, तो इसके जो पीयर कंपैरिजन होगा वो भी स्टील सेगमेंट की कंपनी से होगा, जिसमें Tata steel, JSW steel, Jindal steel, ये सारे स्टॉक्स आते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम गेल की बात करें तो गेल में आप देख सकते हो Adani total gas, Petronet LNG, Indraprastha gas, Gujarat Petronet, ये सारी कुछ कंपनीज आएंगी जो गैस डिस्ट्रीब्यूशन के सेक्टर के रिलेटेड कंपनी है। वहीं दोस्तों अब दोनों ही कंपनीज के हम लोग फटाफट से शेयर होल्डिंग पैटर्न को डिस्कस कर लेते हैं, जहां पर मैंने आपके साथ पहले ही बताया था कि जो प्रमोटर होल्डिंग हमें सेल में देखने को मिल रही है वो 65 परसेंट की कांस्टेंट शेयर होल्डिंग देखने को मिल रही है। एफ और डी की बात करूँ तो हमें लगातार एफ और डी की होल्डिंग सेल में रिड्यूस होते हुए देखने को मिल रही है। वहीं पब्लिक की होल्डिंग की बात करूँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा बीस परसेंट की होल्डिंग हो चुकी है, जो कि पिछले क्वार्टर में केवल और केवल सत्रह परसेंट की थी। तो ये देख करके आपको समझ में आ रहा होगा कि सेल में पब्लिक की होल्डिंग बढ़ती जा रही है, प्रमोटर्स की होल्डिंग कांस्टेंट है और एफ और डी की होल्डिंग रिड्यूस हो रही है। वहीं दोस्तों अगर हम लोग गेल की बात करें तो गेल में प्रमोटर होल्डिंग 51 परसेंट की हमें देखने को मिल रही है। एफ और डी की होल्डिंग की बात करूँ तो वो हमें इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रही है। एफ की होल्डिंग पिछले क्वार्टर में 18 परसेंट थी, जो कि अभी 19 परसेंट हो चुकी है। डी की होल्डिंग की बात करूँ तो वो लगभग लगभग सत्रह परसेंट थी और अभी के समय में पंद्रह परसेंट हो चुकी है गेल में।
गवर्नमेंट की बात करूँ तो गवर्नमेंट की होल्डिंग कांस्टेंट है और पब्लिक की होल्डिंग हमें गेल में भी बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। खैर, ये सारी बातें तो हो गई कंपनी की प्रोफ़ाइल की और फंडामेंटल्स की। अब हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो दोस्तों है वो है चार्ट्स की एनालिसिस। अभी के समय में अगर हम चार्ट्स को देखेंगे तो हमें यहाँ पर steel authority of India limited का चार्ट देखने को मिल रहा होगा, जिसमें मैंने डेली टाइम फ्रेम का चार्ट आपके सामने ओपन करके रखा है। अभी के समय में ये स्टॉक आपको एक सौ एक रुपये के पास ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा होगा और यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैंने एक रेंज मार्क करके रखा है और ये रेंज क्यों इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो मैंने इसको यहाँ पर मार्क करके रखा है, एक्चुअली ये हमारे लिए स्टॉक का सपोर्ट की तरह काम करने वाला है। तो आप अगर थोड़ा पीछे जा करके steel authority of India limited के चार्ट को देखोगे तो आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि इस सपोर्ट की क्या इंपॉर्टेंस है। अब ये येलो कलर की लाइन को आप बहुत ध्यान से बस देखते जाइए कि कैसे स्टॉक ने अपने पास टाइम में इस सपोर्ट को रेजिस्टेंस या सपोर्ट की तरह यूज़ किया है। अभी यहीं पर अगर आप देख रहे होगे तो यहाँ पर आपको एक बार, दो बार, तीन बार रेजिस्टेंस लेते हुए दिखाई दे गया होगा। ये मैं डेली टाइम फ्रेम के चार्ट को ओपन करके रखा हूँ। अब इसको मैं वीकली टाइम फ्रेम पे शिफ्ट कर लेता हूँ। अब वीकली टाइम फ्रेम पे अगर आप देखते हो तो थोड़ा सा आपको क्लियर होना चालू हो गया होगा मेरा व्यू। अब यहाँ पर आप देखोगे तो वॉलेटिलिटी तो बहुत ही ज़्यादा आपको देखने को मिल रही है steel authority of India limited के स्टॉक में। अब अगर यहाँ पर आप ध्यान से देखते हो तो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये रही हमारी सपोर्ट लाइन, ठीक है। यहाँ पर आप देखो स्टॉक ने सब रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पर भी रेजिस्टेंस लिया, देन यहाँ पर भी रेजिस्टेंस लिया एंड यहाँ पर भी आप देख सकते हो स्टॉक ने रेजिस्टेंस लिया। तो इस वाले लेवल पर स्टॉक ने ऑलमोस्ट जब से लिस्ट हुआ है, मतलब हम काफ़ी पीछे से एनालिसिस कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा ही पीछे चले गए हम लोग। 2006 में रेजिस्टेंस लिया, 2011, 12, 13, 14 में रेजिस्टेंस लिया, उसके बाद 2017-18 में भी रेजिस्टेंस लिया। और वॉलेटिलिटी की बात करूँ तो इस स्टॉक में बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को आपको मिल रही है। ये स्टॉक एक समय पे आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ के प्राइस को भी हिट करते हुए देखने को मिल गया था। तो ये देख करके क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा कि सेल के स्टॉक में अगर आप एंट्री बना रहे हैं तो थोड़ा सा आपके लिए रिस्क टू रिवॉर्ड का रेशियो रिड्यूस हो जाता है, इसमें रिस्क ज़्यादा हो जाता है और रिवॉर्ड के चांसेस कम हो जाते हैं। लेकिन आपने अगर एंट्री बना ही ली है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको टारगेट कहाँ पर एक्सपेक्ट करना चाहिए, इन सारी चीज़ों को अब डिस्कस कर लेते हैं। उसके लिए मैं आपको डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पर ले चलता हूँ। अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो हम लोग डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पर आ गए हैं और यहाँ पर भी मैंने एक रेजिस्टेंस लाइन मार करके रखी हुई है ब्लैक कलर की। अब इस रेजिस्टेंस लाइन का इंपॉर्टेंट देखो, यहाँ पर एक बार रेजिस्टेंस लिया, फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, फिर यहाँ पर अगेन एंड यहाँ पर फिर अगेन एंड अभी भी हमारा स्टॉक इसी कहीं पोजीशन के पास पहुँच चुका है। तो अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या स्टॉक यहाँ से फिर से रेजिस्टेंस लेकर के नीचे की तरफ स्लिप हो जाएगा, और अगर आपने बाई करके रखा है तो आपको क्या करना चाहिए। अब सिंपल सी बात आप यहाँ पर ये समझो कि हमारे लिए जो ये सौ रुपये का सपोर्ट है, अब एक्चुअली सपोर्ट की बात कर रहे हैं तो हम लोग यहाँ पर भी मेंशन कर देते हैं कि सपोर्ट का लेवल आखिर है क्या। तो दोस्तों जो सपोर्ट का लेवल है इस स्टॉक में वो है नाइन्टी फाइव रुपीज़ से लेकर के नाइन्टी रुपीज़ के बीच का।
अब अगर सपोर्ट को ब्रेक करके स्टॉक इसके नीचे ट्रेड करता है तो ऑलरेडी एक रिस्क जोन में चला जाएगा और रिस्क जोन में कोई भी एंट्री बनाने के लिए आपको सजेस्ट नहीं करूँगा। तो हमें कहाँ पर एंट्री बनानी चाहिए, स्टॉप लॉस कहाँ पर लगाना चाहिए? स्टॉप लॉस की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पर आप ब्लू कलर की एक लाइन देख रहे होगे जिसके ऊपर स्टॉप ने कई बार रेजिस्टेंस लेने की कोशिश की थी, लेकिन हो सकता है कि आने वाले समय में अगर स्टॉक यहाँ पर सपोर्ट लेता है तो हमें एक अच्छा खासा रिवर्सल देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर हम लोग जो स्टॉप लॉस इस स्टॉक में लगा करके चलने वाले हैं वो सेवेंटी नाइन रुपीज़ का लगा करके चलेंगे, क्योंकि ये जो रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा है ये देखने को मिल रहा है एट्टी रुपीज़ के ऊपर। तो इन केस अगर एट्टी रुपीज़ के नीचे ये स्टॉक स्लिप होना चालू करता है तब हम लोग इस स्टॉक में से क्या करेंगे, एग्जिट करने के बारे में प्लान करेंगे। एग्जिट करने के बारे में क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ये स्टॉक ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल है और रिस्की स्टॉक है। और वहीं दोस्तों आप ये सोच रहे होगे कि हमने स्टॉप लॉस तो बता दिया लेकिन एंट्री के बारे में नहीं बताई। तो दोस्तों यहाँ पर एंट्री की बात करूँ तो केवल और केवल इसमें हमें जो एंट्री बनानी है वो ये रेजिस्टेंस लाइन के ब्रेकआउट होने पर ही बनानी है। अब ये फंडा थोड़ा सिंपल सा है। देखो अगर आपको यहाँ पर स्टॉक रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर निकलते हुए देखने को मिल जाता है तब हम लोग इसमें खुशी खुशी एंट्री बना सकते हैं। और ये जो एंट्री का लेवल होगा दोस्तों ये बेस्ट बाइंग लेवल मेरे हिसाब से अगर ये स्टॉक आपको एक सौ पाँच रुपये के ऊपर क्लोजिंग देते हुए देखने को मिलता है तभी मैं इस स्टॉक में एंट्री बनाने के बारे में प्लान करूँगा। अब ये रेंज कहाँ से कहाँ तक की निकल के आ सकती है, एक सौ पाँच रुपये से लेकर के एक सौ दस रुपये मान के चल सकता हूँ। जिसको बहुत ज़्यादा सेफ एंट्री बनानी है वो एक सौ दस रुपये के ऊपर इस स्टॉक में एंट्री बना करके चल सकता है। अब इस चीज़ को थोड़ा और डिटेल में समझना है तो मैं चार्ट को जूम करके समझाता हूँ। अगर आप ध्यान से देखोगे चार्ट पे तो जो क्रूड और ब्रेंट ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं उसकी वजह से स्टॉक में हमें पिछले चार दिन के अंदर ही जो शानदार रिटर्न देखने को मिले हैं, अगर उसका परसेंटेज कैलकुलेशन करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो चार दिन के अंदर ही हमें इस स्टॉक से ऑलमोस्ट बाईस परसेंट का रिटर्न देखने को मिल चुका है और स्टॉक अभी के समय में अपने रेजिस्टेंस लेवल के आसपास पहुंच चुका है। तो हो सकता है कि स्टॉक यहाँ से वापस से एक रिवर्सल, डाउनवर्ड रिवर्सल दिखाना स्टार्ट कर दे, लेकिन इन केस किसी भी वजह से ये स्टॉक ऊपर की तरफ बढ़ना स्टार्ट कर देता है अपने इस ब्लैक कलर के रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक करके, तब हम लोग इसमें आंख बंद करके एक फ्रेश एंट्री बनाने के बारे में प्लान करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि जैसे ही यहाँ पर ब्रेकआउट हमें मिलेगा हमें फटाफट इस स्टॉक में क्या करना है, एंट्री बनानी है। और एंट्री बना करके हमारा टारगेट क्या होना चाहिए इस बारे में भी कई लोगों का डाउट होगा। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर स्टॉक का जो प्राइस है, हमारा एंट्री प्राइस है, वो कहाँ पर है, एक सौ पाँच रुपये से लेकर के एक सौ दस रुपये के बीच में। तो वहाँ हमारा जो टारगेट होना चाहिए इस स्टॉक में वो कितना होना चाहिए, तो वो भी मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ। अगर आपने एंट्री बना ली तो आपका फर्स्ट टारगेट दोस्तों शॉर्ट टर्म के अंदर इस स्टॉक से वन हंड्रेड थर्टी फाइव रुपीज़ का होना चाहिए। अब ये चीज़ ध्यान से नोट करके रख लीजिएगा, केवल और केवल एक सौ पैंतीस रुपये का पहला टारगेट बनाइएगा, उसके बाद ही इस स्टॉक में अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल कराने स्टार्ट करिएगा, जहां आपको सेकंड टारगेट one hundred fifty four rupees का देखने को मिल सकता है। और वहीं अगर इस साल के एंड की बात करूं तो मुझे लगता है कि अगर ये क्रूड और प्राइस, क्रूड और ब्रेंट के प्राइसेस इसी तरह बढ़ते रहेंगे तो ये स्टॉक आपको वन हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ तक भी जाते हुए देखने को मिल सकता है।
अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जितने भी मैंने आपको टारगेट्स बताए हैं, ये शॉर्ट टर्म के टारगेट्स हैं। अब वहीं दोस्तों अगर लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म को मैं इस स्टॉक को होल्ड करने के लिए ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा आपको, क्योंकि लॉन्ग टर्म में मुझे इस स्टॉक में वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है और शॉर्ट टर्म के अंदर सिर्फ और सिर्फ हम लोग क्रूड और ब्रेंट के जो बढ़ते हुए प्राइजेस हैं उनकी वजह से इस स्टॉक को होल्ड करने के बारे में प्लान कर रहे हैं। लेकिन वहीं पर जो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए वो मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है, कितने का आपको लगा के रखना है, सेवेंटी नाइन रुपीज़ का। तो यहाँ पर आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि जो आपकी बाइंग पोजीशन होनी चाहिए इस स्टॉक में वो होनी चाहिए केवल और केवल एक सौ पाँच रुपये के ऊपर, अगर ये क्लोजिंग देता है डेली चार्ट्स के बेसिस पे तब। अभी यहाँ पर ऑलरेडी आपको डॉजी स्टार देखने को मिल रहा होगा, डॉजी कैंडल बन चुकी है एक्चुअली यहाँ पर, तो थोड़ा सा रिस्की माहौल हो चुका है, ऑलरेडी रेजिस्टेंस के पास भी पहुंच चुका है ये स्टॉक। तो जो भी लेवल्स मैंने आपको बताए हैं उन लेवल्स को आप प्रॉपरली फॉलो कर सकते हो। अब दोस्तों इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले स्टॉक की तरफ जो कि है गेल का। और गेल का स्टॉक मैं पर्सनली बताऊं तो मुझे सेल के स्टॉक से ज़्यादा बेटर लग रहा है और मेरा पर्सनल ओपिनियन भी इसी स्टॉक को बाय करने का होगा, क्योंकि इसमें आपको ऑलरेडी जब मैंने फंडामेंटल एनालिसिस की है इसकी तब भी क्लियरली समझ में आ गया होगा कि जो इसमें होल्डिंग है, एफ आई की होल्डिंग है, वो सारी इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रही है। लेकिन अगर इसके चार्ट में हम लोग वॉलेटिलिटी की बात करें तो वो भी हमें सेल के कंपैरिजन में काफ़ी कम देखने को मिल रही है। Steel authority of India limited में जो प्राइजेस हैं वो चाइना के ऊपर भी डिपेंड करता है, जो चाइना की पॉलिसीज आती रहती हैं उसकी वजह से उसमें काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशंस होते हुए हमें देखने को मिलती है। लेकिन gas authority of India limited में ये सारी वॉलेटिलिटी कम हो जाती है, जिसकी वजह से इसका जो चार्ट है वो हमें काफ़ी ज़्यादा स्टेबल देखने को मिलता है। अब अगर हम लोग यहाँ पर वीकली चार्ट में देखें तो हम लोग पिछले वीक की बात करें तो एक वीक के अंदर इस स्टॉक में हमें करीब करीब 18% की तेज़ी देखने को मिली है। तो ये सारी जो तेज़ी हमें देखने को मिल रही है ये केवल और केवल रशिया और यूक्रेन के बीच जो वॉर चल रहा है, क्रूड और ब्रेंट की जो प्राइसेस बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं उसकी वजह से देखने को मिल रहा है। तो अब इस स्टॉक में भी अगर मैं बात करूँ तो आपको क्लियरली यहाँ पर देखकर समझ में आ ही गया होगा कि मैंने एक चैनल मार्क करके रखा हुआ है और ये चैनल के अंदर कंटिन्यूअसली स्टॉक को आप मूव करते हुए काफ़ी लंबे समय से देख रहे हो। अब ये मैं बात करूँ 2021 के स्टार्टिंग से लेकर के अभी तक आपको स्टॉक में कुछ इसी तरह का पैटर्न फॉर्म होते हुए देखने को मिल रहा होगा। और यहाँ पर जो क्रूड के प्राइसेस के बढ़ते हुए दाम की न्यूज़ सुनी है आपने, उसके बाद से तो इस स्टॉक में बहुत तेज़ी से अच्छे खासे गेंस देखने को मिल रहे हैं। केवल और केवल चार से पाँच दिन के अंदर ही इस स्टॉक में लगभग लगभग आपको 22% का रिटर्न बनते हुए देखने को मिल चुका है। तो आने वाले समय में भी क्या इस तरह का रिटर्न बनेगा, इन सारी चीज़ों को हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे जज करेंगे। अब दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हो हम लोग डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पर आ चुके हैं। यहाँ पर जो लेवल्स और ये रेंज बन रही है इसको थोड़ा सा मैं पहले डिस्कस कर लेना चाहता हूँ, जिससे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। अगर आप ध्यान से चार्ट को देखोगे तो यहाँ पर मैंने एक पिंक कलर की लाइन मार्क करके रखी है। एक्चुअली मैं ये जो लाइन है हमारी ये सपोर्ट लाइन है। अब ये सपोर्ट लाइन रेजिस्टेंस लाइन यहाँ पर कन्वर्ट हो जाएगी। इसको भी मैं डिस्कस करूंगा कि कैसे ये सपोर्ट से रेजिस्टेंस बन गया।
अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो इसी जगह पर कंटिन्यूसली हमारे स्टॉक सपोर्ट लेते हुए ऊपर जा रहा था, लेकिन दिसंबर में जब स्टॉक ने वापस से इसी सपोर्ट लाइन पर सपोर्ट लेने की कोशिश की, ये सपोर्ट ब्रेक हो गया और स्टॉक हमारा सपोर्ट लाइन के नीचे ट्रैवल करना स्टार्ट कर दिया। अब यहाँ पर चैनल के बारे में भी डिस्कशन करूँगा, लेकिन उससे पहले हम लोग इस लाइन को समझ लेते हैं जो पिंक कलर की मैंने मार्क करके रखी है। अब देखो जैसे ही स्टॉक का प्राइस सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे गया, उसके बाद आपको एग्जैक्टली इसी जगह पर स्टॉक में रेजिस्टेंस देखने को मिलने लग गया। फिर वापस से स्टॉक का प्राइस नीचे चला गया एंड फिर वापस जब आप ध्यान से देखोगे तो इस रेजिस्टेंस वाली लाइन को एक्चुअली जो सपोर्ट लाइन थी हमारी पहले, उसको स्टॉक ने ब्रेक किया। उसके बाद आपको इसमें रैली देखने को मिली और फिर वापस से स्टॉक ने उसी को रीटेस्ट किया। एग्जैक्टली लेवल आप लेवल पर ध्यान दो, इसी लेवल पर वापस से रीटेस्ट करके स्टॉक ऊपर जाता है एंड then फिर वापस इसी पर आकर के सपोर्ट लेता है, सपोर्ट ब्रेक करता है एंड then फिर वापस से कोलैप्स हो जाता है। अब कोलैप्स होने वाला जो पॉइंट है वो भी अगर आप देखोगे तो ये चैनल के लोअर एंड पर हमारा जो स्टॉक है वो सपोर्ट ले रहा है। और फिर अभी जो न्यूज़ की तेज़ी है उसकी वजह से आप देख सकते हो कि सपोर्ट लाइन को ब्रेक करके हमारा जो स्टॉक है वो बिल्कुल नॉन स्टॉप एक सीधी रैली ऊपर दिखा रहा है। तो यहाँ पर जो आपको गेंस देखने को मिले वो मैं फिर से बता दूँ कितने परसेंट के हैं, बाईस परसेंट के गेंस आपको ऑलरेडी मिल चुके हैं। तब अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या हमें इस स्टॉक में बाईस परसेंट के गेन मिलने के बाद भी एंट्री बनानी चाहिए या नहीं। तो दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर आपने इस स्टॉक में ऑलरेडी बाइंग पोजीशन बीच में कहीं बना ली है तो ये ध्यान रखिएगा जो आपका टारगेट होना चाहिए, पहले आपको टारगेट सेट करना पड़ेगा। यहाँ पर आप देखो आपको डबल टॉप का पैटर्न फॉर्म होते हुए देखने को मिला था जो करीब करीब वन सेवेंटी रुपीज़ के पास बन के आ रहा था। तो इमीडिएट बेसिस पे सबसे पहली चीज़ आप ये नोट कर लो कि आपका जो टारगेट होना चाहिए इस स्टॉक के अंदर वो 170 से लेकर के 175 मैक्सिमम होना चाहिए और इसके बाद आपको इस स्टॉक में फिर से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। तो इसलिए जैसे ही ये टारगेट आपके अचीव हो आप अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल कराना स्टार्ट कर दीजिएगा, जिससे अगर इस तरह का करेक्शन भी वापस से आपको देखने को मिलता है तब भी आप अपने प्रॉफिट्स को लेकर के स्टॉक मार्केट से निकल जाओ। अब यहाँ पर एक चीज़ ये ध्यान रखिएगा कि ये मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो लोग इस स्टॉक में शॉर्ट टर्म के लिए एंट्री बनाए हैं और जिन्होंने कुछ दिन पहले ही एंट्री बनाई है वो लोग भी इस चीज़ को ध्यान से नोट करके चल सकते हैं। लेकिन अब हमारे लिए एक डाउट ये उठ रहा है कि हमें फ्रेश एंट्री इस स्टॉक में कब बनानी है। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो इन सारी चीज़ों को मैं यहाँ से क्लियर कर देता हूँ, तब आपको थोड़ा ईजी होगा समझने में। अब आपको अगर फ्रेश एंट्री बनानी है इस स्टॉक में तो यहाँ पर जो लेवल आपको दिखाई दे रहा है ये कहीं ऊपर जाकर के अगर रेजिस्टेंस लेते हुए आपको दिखाई दे देता है, मतलब वन हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ के आसपास कहीं रेजिस्टेंस लेते हुए दिखाई दे देता है और फिर से फॉल करना स्टार्ट कर देता है, तब हम लोग इस स्टॉक में एंट्री बनाने के बारे में प्लान करेंगे। और ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि अभी के लेवल पे अगर आप बाई करके चल रहे हो तो जो आपका फर्स्ट टारगेट होना चाहिए वो इसी रेंज के बीच का होना चाहिए।
इससे ऊपर का टारगेट मत बना करके चलना, मैं कह रहा हूँ फिर से आप वरना फंस जाओगे। तो अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि हमें इस स्टॉक में फ्रेश बाइंग कहाँ पर करके चलना चाहिए और अगर हम लॉन्ग टर्म के बारे में प्लान कर रहे हैं तो हमें बाइंग कहाँ पर करनी है इस स्टॉक में। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर ये स्टॉक वापस से आपको वन हंड्रेड रुपीज़ से लेकर के वन हंड्रेड थर्टी रुपीज़ की रेंज में आते हुए देखने को मिल जाता है, तब आप इसमें बाइंग करके चल सकते हो। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो आपका स्टॉप लॉस है वो कहाँ का होना चाहिए। तो दोस्तों जो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए वो केवल और केवल वन हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ का इस स्टॉक में निकल के आ रहा है। अब ये रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ, इसलिए जो हमारा स्टॉप लॉस है उसको एक सौ पंद्रह रुपये के पास आप लगा करके चल सकते हो। और अगर चाहो तो अगर आपको ये अब यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाने का तरीका भी थोड़ा समझ लो कि आपको डेली टाइम फ्रेम के बेसिस पे कैंडल का क्लोज एक सौ पंद्रह रुपये के लेवल के नीचे मिलना चाहिए, तभी आप एग्जिट करने के बारे में प्लान कीजिएगा, तभी आप इस स्टॉक में से एग्जिट करने के बारे में प्लान कीजिएगा, अदरवाइज फिर से आपको इसमें एक पुल बैक देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पर आपको ये तो क्लियरली समझ में आ गया होगा कि आपके टारगेट स्टॉप लॉसेस और बाइंग लेवल इस स्टॉक में क्या निकल के आ रहे हैं, लेकिन हमें थोड़ा सा और अलर्ट रहने की ज़रूरत है। और वो क्यों है वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। देखो यहाँ पर अगर करंट मार्केट प्राइस की बात करूँ तो बहुत ही छोटा सा टारगेट मतलब एक सौ साठ रुपये के आसपास चल रहा है। केवल और केवल आपको यहाँ पर जो टारगेट देखने को मिल रहा है वो कितने पॉइंट्स का है, दस पॉइंट्स का है। वहीं अगर स्टॉप लॉस की बात करूँ तो स्टॉप लॉस थोड़ा ज़्यादा पॉइंट्स का है, तो रिस्क टू रिवॉर्ड का रेशियो थोड़ा गड़बड़ हो चुका है ऑलरेडी। तो अगर आपको ये स्टॉक यहाँ से ऊपर भी चला जाता है तो भी आप अभी के बारे में जो बाइंग का प्लान है उसको ड्रॉप करके चल सकते हो, क्योंकि केवल और केवल यहाँ पर आपको दस ही पॉइंट्स मिलने वाले हैं। और अगर यहाँ से ये नीचे रिवर्स हो जाता है तो आप ऑलमोस्ट 40 पॉइंट्स लॉस कर सकते हो। तो 40 पॉइंट्स को लॉस करने से अच्छा है कि आप थोड़ा वेट कर लो, थोड़ा और कंफर्मेशन का इंतज़ार कर लो। अगर ये चैनल का ब्रेकआउट दे देता है तब आप यहाँ पर बाई करके चल सकते हो और ये सबसे बढ़िया बाइंग पोजीशन होगा। थोड़ा सा यहाँ पर आपका ये हो सकता है कि हाँ आपकी जो यहाँ से रनिंग प्रॉफिट है केवल और केवल ये 10 पॉइंट का प्रॉफिट है, इसको आप मिस कर दो। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो बेस्ट बाइंग लेवल मुझे ऐसा लगता है कि इस स्टॉक में हमें बनाने की कोशिश करनी चाहिए वो केवल और केवल वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़ के ऊपर अगर ये स्टॉक सस्टेन करता है तभी ही बनाने के बारे में प्लान करना है। एक सौ पचहत्तर रुपये का लेवल मेरे हिसाब से इस स्टॉक में बेस्ट बाइंग लेवल हो सकता है। इसके ऊपर अगर ये स्टॉक क्लोजिंग दे देता है तो यहाँ पर हमें क्लियरली ब्रेकआउट देखने को मिल जाएगा इस वाले चैनल का, और इस चैनल के ब्रेकआउट के ऊपर हम लोग फ्रेश बाइंग करके चल सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। लॉन्ग टर्म में दोस्तों हमें इस स्टॉक से काफ़ी अच्छे खासे रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। तो लॉन्ग टर्म के टारगेट्स भी मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ, जैसे कि अभी के समय में ये स्टॉक ऑलरेडी अगर आप एक सौ साठ रुपये पे बाय करके चलते हो तो जो हमारा फर्स्ट टारगेट लॉन्ग टर्म के लिए निकल के आना चाहिए वो केवल और केवल दो सौ रुपये का होना चाहिए। अब लॉन्ग टर्म की बात करूँ तो कई लोग इसको पाँच साल कंसीडर करते हैं, लेकिन इस स्टॉक को हम लोग पाँच साल के व्यू से नहीं देखेंगे। हम लोग का व्यू केवल और केवल इसमें एक से दो साल का होगा। उसके बाद अगर इसमें फर्दर कोई एनालिसिस बनती है तो मैं उसके लिए वीडियो बनाऊंगा, लेकिन सबसे पहले जो टारगेट हम लोग इसमें मान के चलेंगे एक सौ रुपए के बाद वो हमारा होना चाहिए दो सौ दस रुपये का। एंड अगर इसके ऊपर भी स्टॉक हमें निकलते हुए देखने को मिलता है तो हमारा सेकंड टारगेट दो सौ पैंतीस रुपये का होना चाहिए। अब ये टारगेट्स मैं क्यों मेंशन कर रहा हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, फिर से समझो। इन स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी होती है और जो अभी के समय में आपको तेज़ी देखने को मिल रही है वो केवल और केवल न्यूज़ के बेसिस पर तेज़ी देखने को मिल रही है। जो क्रूड और ब्रेंट के प्राइजेस के बढ़ने की न्यूज़ आई है उस वजह से आपको इन स्टॉक्स में तेज़ी देखने को मिल रही है, इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। कुछ दिनों के बाद अपने आप आपको ये स्टॉक्स न्यूट्रल होते हुए देखने को मिल जाएंगे और फिर ये जो प्रॉफिट्स आपके बन रहे हैं ये बनना स्टेबल हो जाएंगे। आप देख सकते हो स्टॉक में कितनी तेज़ी होती है और उसके बाद वापस से स्टॉक उतने उसी लेवल पर वापस आ जाता है। तो ये चीज़ क्लियरली देख सकते हो कि इस तरह की अगर आपको ट्रेडिंग देखने को मिलती है स्टॉक में तो आपको क्या करना है, स्विंग प्ले करने की कोशिश करनी है। न्यूज़ के बेसिस पे आप स्विंग प्ले कर सकते हो, लेवल्स के बेसिस पे आप स्विंग प्ले कर सकते हो। यहाँ पर देखो तेज़ी हुई, then फिर वापस से स्टॉक क्या हुआ, नीचे आ गया। तो यहाँ पर भी आपको क्या देखने को मिला, स्विंग देखने को मिला। तो इसीलिए अभी के समय में भी हम लोग इस स्टॉक में क्या प्ले करने के बारे में प्लान कर रहे हैं, स्विंग प्लान कर रहे हैं। लॉन्ग टर्म के बारे में बहुत ज़्यादा मत सोचिएगा कि आप पाँच साल के लिए इस स्टॉक को होल्ड कर लोगे। I hope यहाँ पर बताई हुई चीज़ें आपको क्लियरली समझ में आ गई होंगी। अगर आपने इन लेवल्स पर, नीचे के लेवल्स पर कहीं बाई कर लिया है या इवन अभी भी बाई कर लिया है तो आपका फर्स्ट टारगेट 170 से लेकर के 175 रुपीज़ के बीच में होना चाहिए। और जैसे ही ये लेवल आए आप अपने स्टॉप लॉसेस को लगाना स्टार्ट कर सकते हो इन्हीं लेवल्स पे। लेकिन अगर 175 के ऊपर ये स्टॉक आपको क्लोजिंग दे देता है तब आप इसमें एक फ्रेश एंट्री बनाने के बारे में प्लान कर सकते हो और ये आपके लिए बेस्ट बाइंग लेवल होगा, जहां पर आपका फर्स्ट टारगेट दो सौ दस रुपये का होना चाहिए, सेकंड टारगेट two thirty five rupees का होना चाहिए और वहीं जो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए दोस्तों वो कहाँ पर होना चाहिए, वो स्टॉप लॉस आपको वन सेवेंटी रुपीज़ पर लगा के रख देना है। अब यहाँ पर आपको क्लियरली समझ में आ गए होंगे सारे लेवल्स, आपको कहाँ पर रिवर्सल प्ले करना है, कहाँ पर बाइंग करनी है। यहाँ पर भी आप देखो तो बेस्ट बाइंग लेवल आपके लिए क्या है, वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ का है। इसको बहुत ध्यान से नोट करके रखिएगा। इसके बाद अगर स्टॉक ऊपर ना जाकर के नीचे स्लिप हो जाता है तो आपको वन फोर्टी, वन थर्टी रुपीज़ आपके लिए बेस्ट एक्यूमुलेशन जोन होगा। यहाँ पर आपको एक्यूमुलेशन के बारे में प्लान करना है। स्टॉप लॉस आपको एक सौ पंद्रह रुपये पे लगा के रखना है। और मेरे हिसाब से आपको गेल का जो स्टॉक है उसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए एज कंपेयर टू SAIL में। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का भी शेयर काफ़ी अच्छा है, फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन मेरे को पर्सनली गेल में ज़्यादा इंटरेस्ट है और अगर मेरे को इन्वेस्टमेंट बनानी होगी इन दोनों स्टॉक्स में तो मैं गेल में इन्वेस्टमेंट करना ज़्यादा प्रेफर करूंगा। इन दोनों स्टॉक्स में से आपको कौन सा स्टॉक ज़्यादा पसंद आया है आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद।